नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो मैं क्लास है वह है प्रवाह कार्यपुस्तिका गणित कक्षा छः एवं सात के अंतर्गत आकलन दो। आज की क्लास में हम आकलन दो को हल करेंगे जो पेज नंबर तेरह पर है। आइए शुरू करते हैं। आकलन दो, इसमें पहला सवाल है, दी गई संख्याओं को जोड़े। ये जो हमें संख्या दे रखी है इन्हें हमें जोड़ना है। पहली जोड़े इक्कीस प्लस बत्तीस, हमें इक्कीस में बत्तीस जोड़ना है। हम पीछे इकाई में इकाई फिर दाई में दाई जोड़ेंगे। एक में दो जोड़ेंगे, एक और दो तीन, दो में तीन जोड़ेंगे, दो और तीन पाँच, कितना प्राप्त हुआ? तिरपन। इक्कीस प्लस बत्तीस बराबर तिरपन। अगली जोड़ें पिचपन प्लस पैंतालीस, पिचपन में हमें पैंतालीस जोड़ना है। पाँच में पाँच जोड़ेंगे, पाँच और पाँच दस, दस का जीरो हासिल लगा एक। पाँच में चार जोड़ेंगे, पाँच और चार नौ, नौ में एक जोड़ेंगे दस, तो कितना प्राप्त हुआ? सौ। पिचपन प्लस पैंतालीस बराबर सौ। अगली जोड़ें दो सौ पिचहत्तर प्लस पंद्रह, दो सौ पिचहत्तर में हमें पंद्रह जोड़ना है। पाँच में पाँच जोड़ेंगे दस, दस का जीरो हासिल लगा एक। सात में एक जोड़ेंगे आठ, आठ में एक हासिल जोड़ेंगे नौ, दो का दो, दो सौ नब्बे। दो सौ पिचहत्तर प्लस पंद्रह बराबर दो सौ नब्बे। अगली है एक सौ चालीस प्लस बत्तीस, हमें एक सौ चालीस में बत्तीस जोड़ना है। जीरो में दो जोड़ेंगे, दो का दो, चार में तीन जोड़ेंगे, चार और तीन सात, एक का एक, एक सौ बहत्तर। एक सौ चालीस प्लस बत्तीस बराबर एक सौ बहत्तर। ठीक है विद्यार्थियों, अगली जोड़ देखिए। अगला सवाल है दूसरा, दी गई संख्या को घटाइए। अब इनमें हमें घटाव करनी है। पहली घटाव अट्ठासी माइनस साठ, हमें अट्ठासी में से साठ घटाना है। आठ में से जीरो घटाएंगे तो आठ का आठ, आठ में छः घटाएंगे तो बचेगा दो, कितना प्राप्त हुआ? अट्ठाईस। अट्ठासी माइनस साठ बराबर अट्ठाईस। अगली घटाव तिरसठ माइनस अड़तीस, हमें तिरसठ में से अड़तीस घटाना है।
तीन में से आठ नहीं घटे तब यहाँ से हम उधार लेंगे, यहाँ बचेगा पाँच, यहाँ एक दाई इधर आएगा दस और तीन तेरह, तेरह में से हम आठ घटाएंगे, तेरह में से आठ घटाएंगे कितना बचा पाँच, पाँच में से तीन घटाएंगे तो बचेगा दो, कितना प्राप्त हुआ पच्चीस। तिरसठ माइनस अड़तीस बराबर पच्चीस। अगली घटावें सात सौ चौहत्तर माइनस दो सौ इक्यासी, सात सौ चौहत्तर में से हमें दो सौ इक्यासी घटाना है, चार में से एक घटाएंगे बचेगा तीन, सात में से आठ नहीं घटे यहाँ से हम उधार लेंगे, यहाँ बचेगा छः, यहाँ हो जाएगा सत्रह, सत्रह में से हम आठ घटाएंगे, सत्रह में से आठ कितना बचेगा नौ। ठीक है विद्यार्थियों, छः में से दो घटाएंगे तो बचेगा चार, चार सौ तिरानवे। सात सौ चौहत्तर माइनस दो सौ इक्यासी बराबर चार सौ तिरानवे। अगली घटाओ पाँच सौ बासठ माइनस दो सौ तैंतालीस, पाँच सौ बासठ में से हमें दो सौ तैंतालीस घटाना है, दो में से तीन घटाएंगे नहीं घटे तो यहाँ से लेंगे उधार, यहाँ बचेगा पाँच और यहाँ हो जाएगा बारह, बारह में से तीन घटाएंगे तो बचेगा नौ, पाँच में से चार घटाएंगे बचेगा एक, पाँच में से दो घटाएंगे तो बचेगा तीन, तीन सौ उन्नीस। पाँच सौ बासठ माइनस दो सौ तैंतालीस बराबर तीन सौ उन्नीस। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर तीन, खाली बॉक्स में उचित संख्या लिखिए। अब ये जो खाली बॉक्स दे रखे हैं इनमें हमें उचित संख्या लिखनी है। ठीक है विद्यार्थियों, देखिए इसका क वाला पिचपन में हम क्या जोड़े अस्सी प्राप्त हो जाए, तब हम अस्सी में से पिचपन घटा लेंगे तो यहाँ आएगा पच्चीस, यानी पिचपन प्लस पच्चीस बराबर अस्सी। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है ख, बीस में हम क्या जोड़े तैंतीस प्राप्त हो जाए, तब तैंतीस में से बीस घटा लेंगे तो यह आएगा हमारा तेरह, बीस प्लस तेरह बराबर तैंतीस। अगला है ग, दो सौ सैंतीस में हम क्या जोड़ें तीन सौ दस प्राप्त हो जाए, तब हम तीन सौ दस में से दो सौ सैंतीस घटा लेंगे तो हमें प्राप्त होगा तिहत्तर, दो सौ सैंतीस प्लस तिहत्तर बराबर तीन सौ दस।
अगला है ग तीन सौ तेरह प्लस सत्ताईस, हमें तीन सौ तेरह में सत्ताईस जोड़ना है। तीन में सात जोड़ेंगे, तीन और सात दस, दस का जीरो, हासिल लगा एक, दो में एक जोड़ेंगे तीन, तीन और एक हासिल का चार, और ये तीन का तीन, तीन सौ चालीस, तीन सौ सत्रह, सो तीन सौ तेरह प्लस सत्ताईस बराबर तीन सौ चालीस। अगला है अंग दो सौ दो प्लस दो, दो सौ दो में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ चार बराबर दो सौ चार। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है सवाल नंबर चार, हल कीजिए। इसमें क वाला देखिए, ये जोड़ है, ये भी जोड़ है, ये भी जोड़ है, ये घटाव है। अब यहाँ खाली बॉक्स में हमें संख्या लिखनी है। बताइए चार में हम क्या जोड़े, दो आए, इकाई का दो आ जाए। चार में हम आठ जोड़ेंगे, चार और आठ बारह, बारह का दो हासिल लगा एक, एक और एक चार, एक और चार पाँच, पाँच में हम क्या जोड़े जीरो आ जाए, तो यहाँ पाँच जोड़ेंगे दस, दस का जीरो हासिल लगा फिर एक, पाँच और एक छः, छः में क्या और जोड़े आठ हो जाए, छः और दो आठ, तो यहाँ आएगा दो। पाँच सौ चौवन प्लस दो सौ अड़तालीस बराबर आठ सौ दो। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है ख। अब यह देखिए जोड़ का है, तीन में चार जोड़ा सात। अब सात में यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं, जीरो एक दो में से कुछ भी लिख सकते हैं, तो हम यहाँ जैसे दो लिख देते हैं। सात में दो जोड़ेंगे तो नौ, सात में क्या जोड़े यहाँ दो, सात में दो जोड़ेंगे नौ, सात सौ तेईस प्लस दो सौ चौहत्तर बराबर नौ सौ सत्तानवे। ठीक है विद्यार्थियों, अगला है ग तीन सौ उनतीस प्लस, अब तीन सौ उनतीस में जोड़ना है, नौ में हम क्या जोड़ें, कुछ भी जोड़ सकते हैं, जीरो जोड़ दिया, नौ में जीरो जोड़ा तो नौ का नौ, चार में दो जोड़ेंगे, चार और दो छः, तीन में एक जोड़ेंगे चार, तीन सौ उनतीस प्लस एक सौ चालीस बराबर चार सौ उनहत्तर। अगला है ग आठ सौ ग्यारह में से घटाना है, देखिए एक में से एक घटाएंगे जीरो, अब एक में से दो नहीं घट रहे, तो यहाँ से लेंगे उधार, यहाँ बचेगा सात, यहाँ हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से दो घटाएंगे तो आएगा नौ, सात में से एक घटाएंगे तो बचेगा छः, आठ सौ ग्यारह माइनस एक सौ इक्कीस बराबर छः सौ नब्बे। ठीक है विद्यार्थियों, ये था चौथा सवाल। चलिए अगला सवाल।
विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है, सवाल नंबर पाँच, रितु के पास नौ सौ रुपये हैं, उसमें से उसने तीन सौ पैंतालीस रुपये अपने दोस्त को दे दिए। बताइए रितु के पास अब कितने रुपये बचे। रितु के पास नौ सौ रुपये थे, तीन सौ पैंतालीस रुपये अपने दोस्त को दे दिए, तो बताओ कितने बचे। तो हम लिखेंगे रितु के पास बचे कितने बचे, नौ सौ में से हम तीन सौ पैंतालीस घटा देंगे, नौ सौ में से हम तीन सौ पैंतालीस घटाएंगे तो प्राप्त होगा पाँच सौ पिचपन तो रुपये। कितने रुपये बचे रितु के पास? पाँच सौ पिचपन रुपये बचे। ठीक है विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है सवाल नंबर छः, सुमन हर सुबह 300 मीटर और शाम को 440 मीटर चलती है, बताइए एक दिन में वह कितने मीटर चलती है। तो सुमन एक दिन में चलेगी चलती है, सुमन एक दिन में चलती है 300 मीटर सुबह और 440 मीटर शाम को, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा 740 मीटर। ये इसका आंसर हो जाएगा कि सुमन एक दिन में चलती है 740 मीटर। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्यार्थियों, अगला जो सवाल है सवाल नंबर सात, दी गई संख्याओं से जोड़ का इबारती प्रश्न बनाइए। ये जो संख्या दे रखी है 230 और 200, इससे हमें एक इबारती प्रश्न बनाना है। आप अपनी इच्छानुसार कुछ भी प्रश्न बना सकते हैं, जैसे कि मैं प्रश्न बना रहा हूँ, रमेश के पास 230 रुपये थे, ठीक है ना, उसके पापा ने 200 रुपये और दे दिए। बताओ अब रमेश के पास कितने रुपये हो गए। ठीक है विद्यार्थियों, रमेश के पास 230 रुपये थे, उसके पापा ने 200 रुपये और दे दिए। बताओ अब रमेश के पास कितने रुपये हो गए। तो ये इस प्रकार से मैंने एक इबारती प्रश्न बनाया। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई दूसरा प्रश्न भी बना सकते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, हमें जोड़ का इबारती प्रश्न बनाया। चलिए अगला देखिए प्रश्न सवाल नंबर आठ, दी गई संख्याओं से घटाव का इबारती प्रश्न बनाइए। ये जो हमें संख्या दे रखी है इनसे हमें घटाव का इबारती प्रश्न बनाना है। तो विद्यार्थी बनाते देखो 560 और 335, इससे हम बनाएंगे। राम 560 रुपये लेकर बाजार गया, उसने 335 रुपये का एक बैग खरीद लिया। बताओ अब राम के पास कितने रुपये बचे। ठीक है विद्यार्थियों, मैंने एक इबारती प्रश्न बनाया, आप अपनी इच्छा अनुसार कोई दूसरा प्रश्न भी बना सकते हैं। राम 560 रुपये लेकर बाजार गया, उसने 335 रुपये का एक बैग खरीद लिया। बताओ अब राम के पास कितने रुपए बचे। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये थी आज की क्लास आकलन दो। विद्यार्थियों आप भी इस आकलन को समझते हुए हल जरूर कीजिए। विद्यार्थियों आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस यूट्यूब channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन ऑल नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए। आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए। विद्यार्थियों आप नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा।
मिलते हैं अगली क्लास में नए वीडियो नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.